ठीक है, चलिए बाबू सभी छात्र लाइव आ जाइए, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी जोड़ लीजिए। क्लास होगा सर कि नहीं? बिल्कुल होगा। चलिए सभी को जोड़ लीजिए अपने दोस्तों को। सुप्रिया भारती, प्रीति रानी, अमन कुमार और जो भी है, नंदन राय है, सगुप्ता परवीन है, लोकेश मेहता है, सभी छात्रों को गुड आफ्टरनून। आज आपको सिनोनिमस का सेकेंड क्लास होने वाला है। कौन सा क्लास होने वाला है बाबू? सेकेंड क्लास होने वाला है। जैसे सिनोनिमस बोला जाता है, एक ही को दो नाम रहता है उसी को बोला जाता है सिनोनिमस। चलिए सर आप नहीं दिख तो रहे हैं बाबू। चलिए सिनोनिमस का आज आपका वोकैब शुरू करते हैं, साथ ही साथ सभी छात्रों को जोड़ लीजिए। शिवनाथ राय, चलिए अब यहां से आइए, अब हम पहला वोकैब लिखना शुरू करते हैं बाबू। देखिए आपको जैसा कि पता है कि हम अढ़ाई सौ इंपोर्टेंट वोकैब लिखाने बोले हैं, तो आज उसका नेक्स्ट है बाबू, ध्यान दीजिए। बैंकरप्ट, बैंकरप्ट का सिनोनिमस क्या होता है आप लोग कमेंट करके बताएंगे। बैंकरप्ट का सिनोनिमस क्या होता है? तो बाबू बैंकरप्ट का सिनोनिमस होता है इनसोल्वेंट, जिसका मतलब होता है दिवालिया, दिवालिया किसको कहते हैं? अभी हाल ही में कौन सा देश दिवालिया बना है बाबू? तो श्रीलंका जो है एक दिवालिया देश बन चुका है। दिवालिया अपने आप को घोषित किया है। दिवालिया उसे कहते हैं जो अपना कर्ज, जो देश अपना कर्ज चुकाने में असमर्थ रहता है उसे दिवालिया कहते हैं। तो बैंकरप्ट का मतलब होता है दिवालिया। यहां तक प्रिय छात्र आपको समझ में आ गया होगा। आप बताइए ब्लिस का मतलब क्या होता है, काल्म का मतलब क्या होता है, कमेंट का मतलब क्या होता है? आप सिनोनिमस आपको बढ़ा रहे हैं। देखिए ब्लिस का मतलब, सर हम नहाने जा रहे हैं, जाइए ना तो आपको हम पकड़े हुए हैं। तो ब्लिस का मतलब होता है खुशी। जैसे आप मान लीजिए कि टेस्ट में यहाँ टॉप होते होंगे तो आपको खुशी मिलता होगा ना, ब्लिस मिलता होगा। ब्लिस मतलब खुशी। तो ब्लिस का मतलब होता है खुशी। इसका जॉय, एक्सटेसी, इसका मतलब होता है खुशी। आशीर्वाद नहीं बाबू, ब्लेस का मतलब होता है, ब्लेस का मतलब होता है आशीर्वाद। अब आप छात्र बताएंगे काल्म का मतलब क्या होता है। इसको पढ़ते ऐसे काम है, लेकिन सी ए एल एम काल्म, इसको पढ़िए तो ज्यादा बेटर रहेगा, मिस स्पेल्ट में आएगा। तो काल्म मतलब होता है शांत। तो शांत को english में बोलते हैं, काल्म का मतलब होता है शांत, इसका होता है बाबू सेरीन या साइलेंट, इसका मतलब होता है शांत। Commend, C O double M E N D, commend, C O double M E N D, commend मतलब होता है प्रशंसा करना। तो इसका हो जाएगा प्रेस या लॉर्ड, मतलब प्रशंसा करना।
क्या जी, लड़के लोग के प्रशंसा सुनना बहुत अच्छा लगता है। कमेंट मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना, प्रेस या लॉर्ड। अब आगे चलिए, कैजोल, कैलियोस, क्लाइमेस, कैप्रिसियस, सरसाइड। ठीक है, cajole, C A J O L E, cajole. Cajole का मतलब होता है फुसलाना। क्या होता है कैजोल का मतलब बाबू? फुसलाना। कैजोल का मतलब होता है फुसलाना। जैसे कि छोटा बच्चा से कोई फुसलाता नहीं है जी, कहता है टॉफी दो, <laughs> तो कैजोल का मतलब होता है फुसलाना। इसको सिनोनिमस क्या होगा? कोक्स या परसुएड। इसका मतलब होता है फुसलाना। कैलियोस, कैलियोस का मतलब होता है निर्दयी, जिसको किसी के प्रति कोई दया का भाव ना हो उसे कैलियोस कहते हैं। इसका हो जाएगा कैलोस। कैलोस मतलब होता है निर्दयी। इसका सिनोनिमस क्या हो जाएगा बाबू? क्रूल। इसका मतलब होता है निर्दयी। क्लाइमेक्स, क्लाइमेक्स का मतलब क्या होता है? हाँ, र्यूड भी होता है, एकदम र्यूड है।
क्लाइमेक्स, क्लाइमेक्स बोलते ना बाबू फिल्म में अभी क्लाइमेक्स बाकी है, यानी क्लाइमेक्स मतलब होता है शिखर, सबसे मेन पॉइंट। क्लाइमेक्स मतलब होता है शिखर, क्लाइमेक्स का मतलब होता है शिखर, सबसे ऊपर का पॉइंट को क्लाइमेक्स बोला जाता है। जैसे आप लोग बोलते होंगे फिल्म में कि क्लाइमेक्स अभी बाकी है, कॉमेडी वाला सुनते हैं ना, क्लाइमेक्स अभी बाकी है, तो क्लाइमेक्स मतलब होता है शिखर। इसको बोलते हैं सबसे ऊंचा, तो इसको क्या बोलेंगे? जेनिथ बोलेंगे या समिट बोलेंगे? जेनिथ बोलेंगे या समिट बोलेंगे? कैप्रिसियस, कैप्रिसियस मतलब होता है, हाँ एपोजी भी होता है, बिल्कुल आप लोग पढ़े हैं। कैप्रिसियस मतलब क्या होता है? हाँ ये क्लाइमेक्स, जेनिथ, समिट सब का वर्ड मीनिंग एक ही है, साइनो है ये तो। कैप्रिसियस मतलब होता है चंचल, इसका सिनोनिमस हो जाएगा बाबू भीमसिकल, जिसको समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है, भीमसिकल, भीमसिकल। कैप्रिसियस मतलब चंचल, इसका साइनो होगा कैप्रिसियस। कैलोस का हो जाएगा क्रूइल या क्रूड, कैजोल का हो जाएगा कोक्स या परसुएड, इसका मतलब होता है फुसलाना। कैलोस मतलब होता है निर्दयी, क्लाइमेक्स मतलब होता है जेनिथ या समिट, इसका मतलब होता है शिखर, और कैप्रिसियस मतलब होता है बाबू चंचल, इसको भीमसिकल भी बोलते हैं। अब आगे देखिए बाबू, कैंडिड, कैंडिड के बाद कैमोफ्लेग, कैमोफ्लेग के बाद कॉशियस, क्लियर, कैंडिड मतलब होता है एकदम स्पष्ट, स्पष्ट बोलने वाला, एकदम फ्रैंक है, नहीं बोलता है कि कैंडिड का साइन होता है फ्रैंक, स्पष्ट। तो कैंडिड का हो जाएगा क्या साइनो बाबू? कैंडिड का साइनो हो जाएगा फ्रैंक। इसका मतलब होता है स्पष्ट। क्या होता है इसका मतलब बाबू? स्पष्ट। आगे देखिए कैमोफ्लेज, ये क्या आ गया जी? फोटो आ गया, रिलायंस डिजिटल। कैमोफ्लेज, कैमोफ्लेज का मतलब होता है छिपाने का स्थान, आवरण। कैमोफ्लेज का मतलब होता है छुपाना, छिपाने का स्थान। तो इसका क्या हो जाएगा जी? तो इसका हो जाएगा कॉन्सील या मास्क। मास्क का मतलब क्या होता है? छुपाना। कैमोफ्लेज का मतलब हो जाएगा साइनो कॉन्सील या मास्क। कॉशियस, कॉशियस का मतलब होता है एकदम सचेत रहना, किसी के प्रति एकदम कॉशियस रहना। जैसे आप अपना कैरियर के प्रति कॉशियस रहना, तो कॉशियस का मतलब होता है सचेत रहना। कॉशियस, कॉशियस का मतलब होता है सचेत रहना। कॉशियस का मतलब होता है सचेत रहना। तो इसका साइनो क्या हो जाएगा कॉशियस का? विजिलेंट या कॉशियस का बाबू विजिलेंट हो जाएगा या फिर वेरी हो जाएगा। वेरी मतलब ही सजग होता है, हाँ सचेत रहना। और क्लियर, क्लियर का मतलब क्या होता है आप छात्र कमेंट में बताएंगे। क्लियर मतलब होता है स्पष्ट। क्लियर, क्लियर का मतलब होता है स्पष्ट, एकदम क्लियर है, नहीं बोलते सर एकदम क्लियर है, क्लियर लिखिए, तो क्लियर मतलब स्पष्ट होता है। इसका हो जाएगा ल्यूसिड। ल्यूसिड मतलब क्लियर, और क्लियर का मतलब होता है बाबू स्पष्ट। कॉशियस मतलब सचेत।
कैमोफ्लेज मतलब छुपाना, इसका साइनो हो जाएगा काउंसिल या मास्क। कैंसिल मतलब होता है स्पष्ट। अब आगे चलिए, कहां तक क्लियर तक लिखा है। अब देखिए चार्ज, चार्ज, चार्ज मतलब होता है आरोप लगाना। कैविल मतलब होता है एतराज करना। क्लैंडेस्टीन मतलब होता है बाबू गुप्त, क्लैंडेस्टीन मतलब होता है गुप्त। कैम्प्लेसेंट मतलब होता है संतुष्ट। यहां तक तो चार्ज मतलब होता है आरोप लगाना, इसका साइनो क्या होगा बाबू? चार्ज मतलब होता है आरोप लगाना, यानी कि इसका हो जाएगा एक्यूज किया या एलिज किया या इंडिक्ट भी बोलते हैं। इंडिक्ट भी बोलते हैं। इसका मतलब होता है आरोप लगाना। क्या होता है? आरोप लगाना। कैविल, कैविल का मतलब होता है बाबू, जैसे कि मान लीजिए एतराज, एतराज किसी चीज का माना कर देना, जैसे एतराज करना, माना करना एक तरह से। जैसे किसी को बोले कि, किसी को पापा बोले बेटी तुम इंजीनियरिंग कर लो, तो आप एतराज कर दिए, नहीं पापा हम paramedical करेंगे। तो कैविल का मतलब होता है एतराज करना। तो कैविल का मतलब होता है एतराज करना, इसका साइनो हो जाएगा बाबू ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट मतलब होता है, नहीं बोलता कि ऑब्जेक्शन लगाए, तो ऑब्जेक्ट हो जाएगा या फिर ब्लेम हो जाएगा। ब्लेम मतलब ही आरोप लगाना हो जाएगा, नहीं बोलता कि हम ब्लेम कर रहे हैं या ऑब्जेक्ट कर रहे हैं।
क्लाइंट सर चेंज कीजिए, हाँ समझ गए हम कि लाल से नहीं नजर आ रहा, अब नहीं लिखेंगे। क्लैंडेस्टीन, क्लैंडेस्टीन का मतलब होता है बाबू गुप्त रखना, कोई भी चीज को गुप्त रखना। तो क्लैंडेस्टीन का टेली टेलीग्राम बोल रहे, क्लैंडेस्टीन का मतलब होता है गुप्त रखना, तो क्लैंडेस्टीन का हो जाएगा बाबू सीक्रेट, या नहीं बोलता कि तुम्हारा बात हम सीक्रेट या फिर सीक्रेट या फिर हिडन। हाँ हम समझ रहे हैं बाबू। कॉम्प्लेसेंट, कॉम्प्लेसेंट, कॉम्प्लेसेंट मतलब होता है संतुष्ट, तो इसका हो जाएगा सेटिस्फाइड। कॉम्प्लेसेंट मतलब होता है संतुष्ट, इसका मतलब होता है सेटिस्फाइड। सर टेंस पढ़ाइए ना, टेंस का जो वोकैब जब हम पढ़ा रहे हैं तो वोकैब आप पढ़िए। कॉमिक, कॉमिक कौन कौन पढ़े हैं जी? कॉमिक में मतलब होता है मजाकिया, थोड़ा सा कॉमिक्स पढ़े होंगे आप लोग, तो कॉमिक मतलब होता है मजाकिया, तो इसका हो जाएगा फनी, मजाकिया। कोमेमोरेट, देखिए कोमेमोरेट का मतलब होता है, नहीं कैसे दिखा क्लियरली बाबू, कोमेमोरेट का मतलब होता है बाबू पुरानी बातों को याद करना। जैसे आप लोग पुरानी किसी को पुरानी बातों को याद करना, जैसे कि कोमेमोरेट, कोमेमोरेट का मतलब होता है जैसे कि को पुराना बातों को याद करना, तो कोमेमोरेट का मतलब होता है बाबू पुराने बातों को याद करना, तो इसका हो जाएगा रिकलेक्ट।
या रिमेंबर। कोमेमोरेट का मतलब होता है याद करना, इसका मतलब होता है रिकलेक्ट या रिमेंबर। कॉमेंस, कॉमेंस का मतलब होता है शुरुआत करना और कॉन्फिडेंट का मतलब होता है कॉमेंस। कॉमेंस का मतलब होता है बाबू शुरुआत करना, कॉमेंस का मतलब होता है शुरुआत करना और इसका साइनो हो जाएगा स्टार्ट या बिगिन। कॉन्फिडेंट का मतलब होता है जैसे हमको एकदम कॉन्फिडेंट है तो कॉन्फिडेंट मतलब होता है विश्वास, इसका हो जाएगा श्योर या सर्टन। हम कॉन्फिडेंट हैं कि हम इस साल paramedical एग्जाम में मैक्सिमम स्टेट डिस्ट्रिक्ट से टॉपर हमारे स्टडी इंडिया परिवार के होंगे, तो कॉन्फिडेंट या फिर बोले कि हम श्योर हैं या हम सर्टेन हैं, एक ही बात है। कॉन्फिडेंट बोले या श्योर बोले या सर्टेन, एकदम सर्टेन है कि स्टडी इंडिया से हर एक जिला का टॉपर होगा। और मेरे साथ आप भी मेहनत करिए बाबू, और वोकैब जल्दी देखिएगा, कहीं भी इतना ज्यादा नहीं पढ़ा जाता है, लेकिन हमको पता है कि paramedical का एग्जाम में वोकैब का बहुत ज्यादा वेटेज है, इसलिए आपको डेली हम लिखवा रहे हैं। और यहाँ लिखवाने का ऐसे हम आपको चाहते तो पीडीएफ दे देते, लेकिन हम आपको लिखवा इसीलिए रहे बाबू कि इसका आप प्रॉपर वे में नोट्स बनाइए और एक बार लिखा हुआ आपको पढ़ने में ज्यादा मजा आएगा, इसलिए आप पढ़िए। चलिए अब आइए डेंटी, उसके बाद डीड, उसके बाद डिस्क्लोज, उसके बाद डिजायर, उसके बाद डैंक। देखिए dainty, D A I N T Y, dainty मतलब होता है बाबू, D A I N T Y, dainty का मतलब होता है आकर्षक, डी ए साफ सुथरा। तो इसका नीट हो जाएगा या क्लीन बोले, इसका मतलब होता है साफ सुथरा। क्या होता है बाबू? साफ सुथरा। डीड, डीड मतलब होता है काम या कार्य, तो इसका साइनो क्या हो जाएगा? डीड का वर्क या एक्शन। डिस्क्लोज नहीं बोलते बाबू कि इसका हम ये चीज डिस्क्लोज करते हैं, नहीं कि आपका सीक्रेट, आपका सीक्रेट हम डिस्क्लोज कर देंगे। तो डिस्क्लोज मतलब होता है उग-, उजागर करना, कोई भी छुपी हुई बात को उजागर करना तो उसको डिस्क्लोज बोलते हैं। तो डिस्क्लोज का हो जाएगा एक्सपोज या रिवील, इसका मतलब होता है उजागर करना या प्रकट करना। सर समझ क्या प्रॉब्लम हो रहा है? डिजायर, डिजायर मतलब होता है कामना करना या इच्छा करना। डिजायर का मतलब होता है इच्छा करना। तो विश करना, विश मतलब ये होता है बाबू इच्छा करना या होप करना।
डैंक, डैंक मतलब होता है भीगा हुआ, हल्का भीगा हुआ, तो इसका हो जाएगा wet, W E T, wet, wet मतलब ये होता है भीगा हुआ। देखिए बाबू, हम तो ट्रिक आपको बता दे, कोई भारी बात नहीं है, लेकिन आपको चूंकि सिलेक्शन लेना, ट्रिक में होता क्या है कि कुछ लिमिटेड, ये सब वोकैब का सब का ट्रिक नहीं हो सकता है और ट्रिक आप भूल ही जाइएगा। ट्रिक बहुत लिमिटेड, सब वर्ड का नहीं होता है, 20-25 वर्ड का होता है, लेकिन आप मैक्सिमम का नहीं होता है और ट्रिक आपको याद नहीं कर पाइएगा और एग्जाम में आपको ट्रिक वाला नहीं आएगा, तो क्या आप हर एक तरह से तैयार रहिए। ट्रिक कभी काम आता है जी, देखते हैं मैथ्स में भी आप ट्रिक लगाइए तो कभी बनेगा कभी नहीं बनेगा। english में भी वही बात है, english में तो और नहीं होता है, वोकैब का क्या ट्रिक लगाइएगा। डॉब मतलब होता है बाबू पोतना, इसको साइनो हो जाएगा पेंट। डॉब मतलब होता है पेंट, पेंट करना। Sir objective only MCQ, MCQ भी करवाएंगे बाबू, टेंशन नहीं लीजिए। एमसीक्यू आप टेंशन नहीं लीजिए, एमसीक्यू भी करवाएंगे। पहले वोकैब तो करवा दो, वोकैब कराते हैं तो सर एमसीक्यू कराइए, एमसीक्यू कराते हैं तो वोकैब कराइए। डोंट, डोंट मतलब होता है किसी को निरुत्साहित करना, जैसे कि आप कहें, और इनकरेज मतलब होता है उत्साहित करना, जैसे कि आप कहें कि भैया या दीदी हम हम paramedical में जिला टॉप आएंगे, कहें कि तू टॉप आएगा, कुछ आता नहीं है, तो निरुत्साहित करना कि तुमको कुछ आता नहीं है, तो निरुत्साहित। और कोई बोला कि नहीं तुम कर सकता है, मेहनत करो, तो उसको बोलता है इनकरेज। और डोंट मतलब होता है निरुत्साहित करना, इसका हो जाएगा डिस्करेज या डिसमे, मतलब निरुत्साहित। डेडली, डेडली मतलब होता है घातक, डेडली मतलब होता है घातक, डेडली का मतलब होता है घातक। इसका हो जाएगा मोर्टल या फैटल, इसका मतलब होता है घातक। किसी चीज को डर्थ है, dearth, D E A R T H, dearth, dearth मतलब होता है कमी, डर्थ मतलब होता है कमी, तो इसका हो जाएगा बाबू स्कारसिटी या इनएडिक्वेट मतलब होता है कमी, इनएडिक्वेट मतलब ये कमी, डेडली मतलब घातक या मोरल या फैटल हो जाएगा, डर्थ मतलब कमी। अब आगे चलिए, देखिए डिवेकल, डिवेकल मतलब होता है बाबू पतन, किसी की ओर झुकाव होना, तो डिवेकल मतलब होता है पतन। तो इसका साइनो क्या हो जाएगा? कोलैप्स या रूइन मतलब होता है पतन। डिवॉची मतलब होता है कामुक, इसका साइनो हो जाएगा सेक्सुअल। डिवोनियर, डिवोनियर मतलब होता है आकर्षक, जो देखने में बहुत अच्छा लगे, आकर्षक लगे, उसको बोलते हैं डिवोनियर। तो अट्रैक्ट, अट्रैक्ट, अट्रैक्ट हो जाएगा या फिर एलिजेंट हो जाएगा। बहुत सारा बुक से लिखाते हैं बाबू। डिसेप्शन, डिसेप्शन मतलब होता है किसी को धोखा देना, छल करना, तो इसका हो जाएगा ट्रैप हो जाएगा। डिसेप्शन का हो जाएगा बाबू ट्रैप हो जाएगा या डिसिट हो जाएगा। सर प्लीज साइड साइड हो जाएंगे। डिसेप्शन मतलब ट्रैप या डिसिट, इसका मतलब होता है छल। देखिए वोकैब आप याद करिए, लिखवा दे रहे हैं ना। देखिए अढ़ाई सौ साइनो अढ़ाई सौ इंटो लिखवाएंगे, इसको बार बार आप पढ़ते रहिएगा।
डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय है। उसके बाद डेरोगेट है, उसके बाद डेफर है, उसके बाद डिफाई है। तो डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय मतलब होता है डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय का मतलब होता है बर्बाद करना। इसका हो जाएगा साइनो डेमोलिश या रियून। डेरोगेट, डेरोगेट मतलब होता है, डेरोगेट मतलब होता है, डेरोगेट का मतलब होता है निंदा करना। इसका हो जाएगा कंडेमन, इसका मतलब निंदा करना। डेफर, डेफर का मतलब होता है, जिसे नहीं बोलता है डेफर करना, तो देरी करना। तो इसका हो जाएगा डिले या पोस्टपोन। डेफाई, डेफाई मतलब होता है ललकारना, किसी को चैलेंज करना। तो इसका हो जाएगा चैलेंज करना या रेजिस्ट करना। हमसे कोई भी बात करो Sandeep Raj, spoil S P O I L होता है केवल बाबू, इसका हो जाएगा S P O I L केवल होता है, एल ई नहीं होता है। सर नींद लग रहा है अब।
<laughs> सर साइड। चलिए उतारिए आराम से। और साथ ही साथ आपको वोकैब जो लिखाएं आप याद करते रहेंगे। वोकैब चूंकि बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू, जितना ज्यादा वोकैब आपको याद रहेगा उतना बेटर है। डिलेक्टेबल, डिलेक्टेबल का मतलब होता है बाबू स्वादिष्ट। डिलीजेंट, डिलीजेंट मतलब होता है परिश्रमी। डिलीट, डेमन, डिम्यूर। डिलेक्टेबल मतलब होता है बाबू स्वादिष्ट, इसका हो जाएगा डिलीशियस या टेस्टी। डिलीजेंट, डिलीजेंट मतलब होता है बाबू परिश्रमी। डिलीजेंट, डिलीजेंट का मतलब डेफर का बाबू पोस्टपोन होता है या डिले। डिलीजेंट का मतलब होता है परिश्रमी, मेहनती, तो इसका हो जाएगा इंडस्ट्रियस या हार्ड वर्किंग। डिलीट, क्या जी किसी से बात करते हैं तो उसका नंबर डिलीट करते हैं ना, तो डिलीट मतलब होता है मिटाना, तो इसका साइनो हो जाएगा बाबू इरेज करना या वाइप करना। डेमन, डेमन का मतलब होता है राक्षस, इसका हो जाएगा डेविल या जियांट। और डिम्यूर, डिम्यूर का मतलब होता है शर्मीला, इसका साइनो हो जाएगा क्वाय या साय, इसका मतलब होता है शर्मीला।
और साथ ही साथ तीन वोकैब और लिखाते हैं। उसके बाद कल जो हम लिखवाए थे उससे हम आपको पूछते, पूछेंगे डिराइड, डेस्टिनी, डेस्टिट्यूट। तो देखिएगा डिराइड, डिराइड मतलब होता है मजाक उड़ाना, तो इसका हो जाएगा मॉक या रिडिक्यूल। डेस्टिनी मतलब होता है गंतव्य या भाग, किस्मत, तो इसका हो जाएगा फेट या लक। और लास्ट है डेस्टिट्यूट मतलब होता है अभावग्रस्त, जिसको कुछ का कमी हो, तो इसका हो जाएगा पुअर या नीडी। अब यहां तक आपको वोकैब आपको खत्म हुआ साइनो, अभी और चलेगा कुछ दिन, लेकिन अब हम आपसे पूछते हैं कितना याद हुआ, कुछ आपसे वोकैब पूछने का कोशिश करते हैं, आप लोग बताएंगे। अब चलिए कल जो पिछला क्लास में लिखाए थे उसे हम पूछते हैं, कौन-कौन याद किए हैं वो हमको पता लगेगा, और कुछ वोकैब पूछेंगे आप लोग बताएंगे। अब थोड़ा सा रिवीजन कराते हैं। अच्छा ठीक है, याद नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग बताइएगा। रीच, रीच का मतलब क्या होता है? आप लोग छात्र जवाब देंगे। रीच का मतलब क्या होता है? आप छात्र जवाब देंगे। रीच का मतलब क्या होता है? रीच, रीच का मतलब क्या होता है?
बहुत बढ़िया मनीषा कुमारी, रिच का मतलब अमीर होता है, बहुत बढ़िया। ट्राई का मतलब क्या होता है? T R Y try, try का मतलब क्या होता है? आप लोग छात्र कमेंट करके बताएंगे ट्राई का मतलब क्या होता है। प्रिया वर्मा एफ्लुएंट लिख रहे हैं, हाँ बिल्कुल, रिच का साइनो है एफ्लुएंट। ट्राई, ट्राई का, ट्राई का कोशिश, बहुत बढ़िया, या प्रैक्टिस। और बताएंगे S H U T shut, shut मतलब क्या होता है? आप लोग कमेंट करके बताइए। S H U T shut, shut का मतलब क्या होता है? आप छात्र कमेंट करके बताइए शट का मतलब क्या होता है। तो शट का मतलब होता है बंद करना, इसका साइनो होता है बाबू क्लोज। डिनाई, डिनाई का, डिनाई, डिनाई का साइनो, डिनाई का मतलब क्या होता है? आप लोग साइनो में, अ, इसका मतलब बताइए, डिनाई का मतलब क्या होता है? आप तो डिनाई का मतलब होता है नहीं, कोशिश करना नहीं होता। डिनाई का मतलब क्या होता है? आप छात्र कमेंट करके बताएंगे। डिनाई, डिनाई का मतलब होता है मना करना, इसका साइनो होता है रिफ्यूज, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मतलब क्या होता है? एक्सेप्ट, जैसे किसी को कोई प्रपोज करता है तो या तो एक्सेप्ट करता है, रिफ्यूज करता है। तो एक्सेप्ट, एक्सेप्ट मतलब क्या होता है? तो एक्सेप्ट मतलब होता है बाबू स्वीकार करना। क्या होता है? एक्सेप्ट का मतलब स्वीकार करना, और इसका मतलब होता है, अब चलिए कल जो लिखवाए थे उसमें से पूछते हैं और उसमें से कौन छात्र जवाब देते हैं, ध्यान दीजिए। आप छात्र बताएंगे एबल मतलब क्या होता है? एबल मतलब क्या होता है? आप छात्र जवाब दें, एबल का मतलब क्या होता है? योग और इसका साइनो प्रियंका कुमारी आप लगता है पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया। कैपेबल होता है। एंगर मतलब क्या होता है? एंगर मतलब क्या होता है? आप छात्र कमेंट करके बताएंगे एंगर का मतलब क्या होता है। एफेबल का मतलब क्या होता है?
एंगर मतलब होता है गुस्सा, और इसका साइनो होता है बाबू रेज। एफेबल, एफेबल मतलब होता है मित्रवत, यानी जिसको से हमको दोस्ताना संबंध हो, इसे बोलते हैं फ्रेंडली। एडमायर मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना। इसका तो आज भी लिखवाएं, एडमायर का साइनो बताइए, एडमायर का साइनो बताइए, इसको तो आज भी लिखा है। एंशिएंट मतलब होता है प्राचीन, इसका साइनो बताइए, ये भी आज ही लिखा है। तो एडमायर का होगा लॉर्ड या एक्सटॉल, और एंशिएंट का हो जाएगा ओल्ड, या फिर प्रिमिटिव मतलब ही प्राचीन होता है। अब चलिए क्लास से जुड़ने के लिए सभी छात्र एवं छात्राओं को धन्यवाद। लेकिन आपको पता है कि हम क्लास के लास्ट में सभी छात्र से पूछते हैं कि किसको किसको क्या समस्या है बाबू, आप लोग बताने का कष्ट करें, किनको किनको याद नहीं होता है। वो बोले सर हमको याद नहीं होता है। जिनको जिनको याद नहीं होता है या जिनको कोई भी समस्या हो, क्लास के लास्ट में हम बोलते हैं कि लिखिए, तो जिनको भी छात्र या छात्राओं को कोई प्रॉब्लम है तो लिखिए। याद कैसे, इसको लिख लिख कर याद करिए, एक बार याद कीजिए, बार बार लिखिए तो याद हो जाएगा। इसको जिनको याद नहीं होता है उनको एक बार लिख के याद करिए, आपको याद होगा।
आप मन में बस बैठा लिए याद नहीं होता, आप याद करके और अपना भाई को या बहन के सुनाइए, आपको याद होगा, बहुत खुशी मिलेगा। आई एम रट्टा मारा स्टूडेंट। हाँ याद होगा भूलिएगा, याद होगा भूलिएगा। चलिए क्लास से जुड़ने के लिए सभी छात्र एवं छात्राओं को बहुत बहुत धन्यवाद। सर याद करने का कोई ट्रिक है क्या? ट्रिक यही है जी कि से यहाँ ये गया, हम आपको मन में एक मंत्र फूकेंगे, आपको सब याद हो जाएगा। <laughs> कल क्वेश्चन करवाएंगे, ठीक है करवाएंगे। चलिए क्लास जुड़ने के लिए सभी को धन्यवाद, फिर आपको मिलेंगे कल इसी टाइम में।